बागेश्वर सरकार के नाम से विश्व विख्यात श्री धीरेन्द्र शास्त्री गुरुजी के दिव्य वाणी से रामकथा सुनने का लाभ nagpur वासी ले सकते हैं, जिसका श्री बागेश्वर धाम nagpur उमरेड शिष्य समिति द्वारा आयोजन किया गया है। गदाधारी हनुमान भक्त श्री बागेश्वर धाम के दर्शन मात्र से लाखों भक्तों के परिवारों में दुख से छुटकारा पाकर खुशियां झोली में भर जाती है। मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले स्थित गड़ा नामक स्थान पर है, जो कि विश्व प्रसिद्ध खजुराहो से मात्र 12 किलोमीटर की दूरी पर बागेश्वर धाम श्रद्धा का केंद्र बना हुआ है। सप्ताह के अन्य दिनों के अलावा विशेषकर मंगलवार शनिवार को बागेश्वर हनुमान जी के दर्शन के लिए दुनिया भर से लाखों भक्त धाम पहुंचते हैं। श्री बागेश्वर सरकार के नाम से विश्वविख्यात श्री धीरेन्द्र शास्त्री गुरुजी ने अपनी दिव्य वाणी से गड़ा, लंदन, दिल्ली, मुंबई, भिवंडी, दतिया, बुलंदशहर, भोपाल, ललितपुर, अशोकनगर, सागर के अलावा सैकड़ों स्थानों पर कथा से बागेश्वर धाम का अलौकिक दर्शन दुनिया में बिखेरा है। गुरुजी ने जंगल में रहने वाले वनवासियों के बीच कथा का भी प्रण लिया है। उल्लेखनीय है कि सिद्ध पुरुष धीरेन्द्र शास्त्री जी गुरुजी ने सैकड़ों मरीजों, गलत शक्तियों की बाधा, आर्थिक समस्या से ग्रसित जैसी अनेक अड़चनों को दरबार के द्वारा बागेश्वर हनुमान जी के आशीर्वाद से समाधान करवाया है। nagpur उमरेड शिष्य मंडल समिति के द्वारा nagpur में 5 जनवरी से 13 जनवरी रेशमबाग मैदान पर दिव्य राम कथा का आयोजन किया गया है। समिति के अध्यक्ष पंजाब राव खते, कार्याध्यक्ष हितेश जोशी, उपाध्यक्ष भैयाजी देशमुख, मुन्ना यादव, सचिव जयकुमार सोबती ने संयुक्त रूप से पत्र परिषद में जानकारी देते हुए बताया कि भव्य आयोजन के लिए अनेक भक्तों ने स्वयं फूर्ति से अपनी सेवाएं देने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाया है। इस राम कथा में 7 और 8 जनवरी को सुबह 9 बजे से 11 बजे तक भव्य दरबार का आयोजन भी किया गया है, जिसमें गुरुजी बागेश्वर हनुमान जी के आशीर्वाद से अनेक भक्तों की अर्जी स्वीकार कर उनकी समस्याओं को पहले से पर्चे में लिख कर देंगे और आशीर्वाद देकर उनकी अड़चनों को दूर करने का मार्ग बताएंगे। इसके पूर्व नंदनवन स्थित गायत्री मंदिर से 5 जनवरी को सुबह 10 बजे कथा स्थल रेशमबाग के लिए शोभा यात्रा का आयोजन किया गया। इस शोभा यात्रा में 251 महिलाएं माथे पर कलश रखकर कथा स्थल में पहुंचेंगी।
आयोजन, आयोजन समिति वो तय करेगी किस प्रकार का आयोजन होगा, लेकिन भव्यता उसमें बहुत अच्छी रहेगी। और nagpur से बहुत ज्यादा प्रमाण में प्रभु श्री रामचंद्र को मानने वाले, प्रभु हनुमान जी को मानने वाले जो लोग हैं वो श्रद्धा से वहाँ आएंगे। और जो दो दिन का दिव्य दरबार है वो दरबार, अ, मुझे ऐसा लगता है कि nagpur में जो, जिन किसी को कोई प्रॉब्लम्स होगा, व्यंग होगा, वो लोग आएंगे और गुरुजी जो अपना वो बताएंगे तो गुरुजी वो चिट्ठी पे लिख के पहले रखेंगे। तो ऐसा दरबार है और इसके नियोजन के काम नियोजन चल रहा है। अभी आने वाली जो प्रेस रहेगी उसमें सभी नियोजन हुआ हुआ रहेगा और आपको उचित समय उचित मार्गदर्शन जरूर होगा।
हजारों की संख्या में भक्त कथा स्थल तक पहुंचने का अंदेशा है, जिस वजह से समिति द्वारा इस आयोजन में सुचारू रूप से चलने के लिए स्वच्छता, पानी, मीडिया स्वागत, महिला उद्घोषणा, गेट पार्किंग, आवास, मंडप, शोभा यात्रा, भोजन वितरण, स्वयं सेवक, पूजा पाठ, पादुका, लाइट साउंड, दान भेंट, कथा प्रसंग, सांस्कृतिक उत्सव, वाहन व्यवस्था, संत निवास, यजमान सत्कार, अन्नपूर्णा प्रचार, गणमान्य व्यक्तियों की बैठक सुविधा, तिलक जैसी अनेक समितियां बनाकर प्रमुख भक्तों को जवाबदारी सौंपी गई है। nagpur जिले के सर्वसामान्य नागरिकों और सभी सामाजिक धार्मिक संस्थानों के अलावा गणमान्य व्यक्तियों की निमंत्रित करने की प्रक्रिया शुरू है। इस आयोजन में प्रशासन के अलावा आमदार मोहन मते का विशेष सहयोग प्राप्त हो रहा है। उल्लेखनीय है कि यह दिव्य भव्य आयोजन सभी को सार्थक लाभ प्राप्त हो और शांतिपूर्ण सफल हो, इस उद्देश्य से पूर्व nagpur के हिवरी नगर स्थित दुर्गा माता मंदिर में अनेक दिनों से बागेश्वर हनुमान जी के नाम से यज्ञ आहुति आयोजन शुरू किया गया, जो निरंतर 25 दिनों से शुरू है। सैकड़ों भक्तों ने अपनी मनोकामना के साथ यज्ञ में आहुति दी है। इस यज्ञ की पूर्णाहुति 21 दिसंबर को होगी। आयोजन समिति ने सभी भक्तों ने रामकथा में आकर लाभ लेने का आह्वान किया है। पत्रकार परिषद में nagpur नागरिक बैंक के चेयरमैन संजय भेंडे, दिलीप चौधरी, दीपक मोरियानी, समिति के प्रवक्ता चंदन गोस्वामी, किशोर पाटिल, नितिन गुप्ता, सारंग गोडबोले आदि उपस्थित थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.